Hello and welcome back again friends, मैं मनीष सैनी एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं। साथियों, आज के वीडियो में आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं AIIMS एंट्रेंस एग्ज़ाम 2024 की लेटेस्ट अपडेट को लेके। जैसा कि आप सभी जानते हैं, एम्स के द्वारा सभी प्रकार के एंट्रेंस एग्ज़ाम के लिए एप्लीकेशन जो फॉर्म थे वो स्टार्ट हो गए थे। उसके बाद लास्ट डेट कल निकल चुकी थी, लेकिन अभी तक वे सभी कैंडिडेट जो एम्स से किसी भी प्रकार का कोर्स करना चाहते हैं, चाहे वो Bsc nursing करना चाहती हैं, चाहे आप Msc nursing का कोर्स करना चाहते या चाहती हैं, चाहे आप किसी भी पैरामेडिकल कोर्स में एडमिशन लेना चाहते हैं, या फिर आप पोस्ट बेसिक Bsc nursing का कोर्स करना चाहती या चाहते हैं, तो अभी आपके पास एक लास्ट अपॉर्चुनिटी बची है, क्योंकि एम्स न्यू दिल्ली ने एक नोटिफिकेशन रिलीज़ किया है जिसमें अब लास्ट जो डेट थी एप्लीकेशन फॉर्म भरने की उसको एक्सटेंड कर दिया गया है। इसके अलावा एंट्रेंस एग्ज़ाम कब होने वाला है इसका नोटिफिकेशन पहले आ चुका है, लेकिन कुछ कैंडिडेट ऐसे थे जो भयंकर कन्फ्यूज़न में हैं कि एंट्रेंस एग्ज़ाम की डेट अलग-अलग यूट्यूब चैनल के द्वारा अलग-अलग बताई जा रही है, लेकिन हम आपको ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन देते हैं। चलिए सबसे पहले आपके साथ डिस्कस करेंगे एग्ज़ाम डेट को लेके और फॉर्म फीस क्या लगेगी उसको लेके। उसके बाद आपको लास्ट डेट क्या रखी गई है सभी कोर्सेज के लिए वो आपके साथ डिस्कस करते हैं। तो जैसा कि आप सभी को पता होगा, पहले ये जो डेट थी वो मेंशन की गई थी, जहाँ पर फोर्थ ऑफ अप्रैल यहाँ पर आप सभी के लिए लास्ट डेट रखी गई थी। सभी प्रकार का जो कोर्स था ये हम Msc nursing को लेके बात कर रहे हैं, लेकिन जो एग्ज़ाम डेट है उसमें कोई चेंजेस नहीं किया गया है। आपको बता दें, देखिए कन्फ्यूजन में बिल्कुल भी नहीं रहना है। एम्स के द्वारा जो नोटिफिकेशन आज साइट पर जो रिलीज हुआ है 5 अप्रैल 2024 को, उसमें आपको ये बताया गया है कि जो एप्लीकेशन फॉर्म की डेट थी उसको एक्सटेंड किया गया है, ना कि आपके एंट्रेंस एग्ज़ाम की डेट को। तो देखिए यहाँ पर जो Msc nursing के लिए एंट्रेंस एग्ज़ाम था वो आपका फिफ्टींथ ऑफ जून को था। इसके अलावा आपको बता दें रिजल्ट जो आपके लिए है वो ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जून को रिलीज हो जाएगा। इसी के अलावा जो अदर कोर्सेज वाले कैंडिडेट हैं उनके लिए भी जो एग्ज़ाम डेट है वो सेम रखी गई है, उसमें कोई चेंज नहीं किया गया है। तो देखिए यदि आप या फिर आपके आसपास में अगर कोई भी हर एम्स से किसी भी प्रकार का कोर्स करना चाहता है तो अप्लाई करवा दीजिएगा। इसके बाद कोई मौका नहीं मिलने वाला है। चाहे आप Bsc nursing का कोर्स करना चाहती हैं, चाहे आप पैरामेडिकल का कोई कोर्स करना चाहते हैं, या फिर आप Msc nursing करना चाहते हैं, या फिर आप पोस्ट बेसिक Bsc nursing करने के बारे में सोच रहे हैं, तो एम्स से आप कीजिएगा तो आपके लिए अच्छा रहता है। चलिए अब अपन डिस्कस करते हैं। तो जैसा कि हमने आपको बता दिया था 4 जो अप्रैल था वो लास्ट डेट था, लेकिन अब यहाँ पर जो सभी कैंडिडेट हैं, चाहे आप बीएससी ऑनर्स करने के लिए यहाँ पर एंट्रेंस एग्ज़ाम देना चाह रही हैं, चाहे आप पोस्ट बेसिक Bsc nursing करना चाह रहे हैं, या फिर पैरामेडिकल का जो भी कोर्स है Msc nursing या फिर Msc कोर्स या फिर आप बायोटेक्नोलॉजी से कोई कोर्स करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप अब ट्वेंटी सिक्स ऑफ अप्रैल तक अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद कोई भी अदर जो चांस है वो नहीं मिलने वाला है, तो जल्दी से जल्दी अप्लाई करना होगा। फॉर्म जो फीस है वो हमने आपको बता रखी है, दो हज़ार रुपये आपको ओबीसी जनरल के लिए देना होता है, बाकी जो फीस है वो एससी एसटी कैंडिडेट के लिए फिक्स है। उसके बारे में भी हम आपको एक बार बता देते हैं। इसके अलावा जो कोड जनरेट होते हैं, अब कोड कैसे जनरेट करने हैं, एप्लीकेशन फॉर्म कैसे भरना है, सभी को लेके आपके मन में कोई ना कोई दुविधा होगी, तो उसके लिए हमने डिटेल वीडियो बना रखा है। डिटेल वीडियो जाइए और देखिए, उसमें आपको कोड कैसे जनरेट करने होते हैं, फॉर्म फीस कैसे सबमिट करनी होती है, क्या डॉक्यूमेंट अपलोड करना होता है, सारी बातें आपको बताई गई हैं। उस वीडियो का जो लिंक है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। आप हमारे टेलीग्राम पर आइए, टेलीग्राम पर आने के बाद आपको पूरा वीडियो, कंप्लीट वीडियो डिटेल में मिल जाएगा, वहाँ से भी आप जाके देख सकते हैं। इसके अलावा जो आपका फाइनल रजिस्ट्रेशन है, पेमेंट करना है, सिटी चॉइस करना है, ये केवल वही कैंडिडेट कर सकेंगे जिन्होंने अपना कोड जनरेट कर लिया है, तो वो भी आप थर्टी ऑफ अप्रैल तक कर सकते हैं। इसके बाद आपको कोई अपॉर्चुनिटी नहीं मिलने वाली है। Bsc nursing और बीएससी पैरामेडिकल जो कोर्स है, पोस्ट बेसिक Bsc nursing जो कोर्स है, आपने जो एप्लीकेशन फॉर्म भरा है वो आपका एक्सेप्ट हुआ है कि रिजेक्ट कर दिया गया है, तो उसके लिए आपको एट्थ ऑफ मई को पता लग जाएगा, स्टेटस अपलोड हो जाएगा। इसके अलावा आपको बता दें कि जो भी कैंडिडेट हैं जो पहली बार यहाँ पर फॉर्म लगाएंगे उनको अपना बेसिक रजिस्ट्रेशन करना होता है, लेकिन वे सभी कैंडिडेट जिन्होंने पहले कभी भी कोई भी एंट्रेंस एग्ज़ाम दिया है तो उनको दोबारा से नया एप्लीकेशन फॉर्म नहीं भरना पड़ता है। हालांकि उनको कोड जो जनरेट हैं वो नए ही करने होंगे, पुराना अगर आपके पास कोड जनरेट किए हुए हैं तो वो मान्य नहीं होने वाले हैं। तो ये आप छोटी-छोटी बातें हैं जिनको ध्यान में रखना है और अपना एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर देना है। इसके अलावा वे सभी जो कैंडिडेट जिनका फॉर्म मान लीजिए अगर रिजेक्ट हो जाता है तो रिजेक्ट होने के बाद आपको कुछ डॉक्यूमेंट अपलोड करने पड़ते हैं। जो भी आप कोर्स करना चाहते हैं या चाहती हैं उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर आपको लास्ट डेट बता दी गई है। BSc nursing, post basic BSc nursing के लिए यहाँ पर थर्टीन ऑफ मई रखी गई है। लेकिन अगर आप Msc nursing से हैं फिर Msc कोर्स हैं तो आप नाइन्थ ऑफ मई तक यहाँ पर अपना जो स्टेटस है वो चेक कर सकते हैं और जो कोई भी अगर कमी निकलती है तो डॉक्यूमेंट है वो आपको फोर्टीन ऑफ मई तक यहाँ पर अपलोड करने होंगे। एंट्रेंस एग्जाम की डेट हमने आपको बता दी है। इसके अलावा दो तीन इंपॉर्टेंट बातें और आपके लिए रह जाती हैं। यहाँ पर हम आपको ये भी बता देते हैं कि जो फॉर्म फीस है वो क्या लगने वाली है।
तो जैसा कि हमने आपको बता दिया था, जो भी कैंडिडेट हैं जो कि जनरल से हैं या फिर मान लीजिए आप ओबीसी से हैं या फिर मान लीजिए आप किसी और कैटेगरी से हैं, तो उनकी जो फॉर्म फीस है वो जो दिखाई गई है उसके अकॉर्डिंग लगने वाली है। तो पीडब्ल्यूबीडी जो कैंडिडेट हैं उनके लिए कोई फॉर्म फीस नहीं है। बाकी ईडब्ल्यूएस के लिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं वन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड रुपीज़ है। एस सी एस टी के लिए भी सेम रखी गई है। ओबीसी और जनरल कैटेगरी के लिए यहाँ पर टू थाउजेंड जो फीस है वो रखी गई है। ये Msc nursing के लिए है। इसके अलावा जो candidate MSc nursing entrance exam 2024 देने जा रहे हैं और यदि आपने कभी पहले भी एग्ज़ाम दिया है तो यहाँ पर आपको क्या है, कोड जनरेट करने हैं, नए करने हैं। एप्लीकेशन फॉर्म नया नहीं भरना है, पुराना एप्लीकेशन फॉर्म ही आपका काम आ जाएगा। उसमें आप कोई लेकिन एडिटिंग नहीं कर सकेंगे, ये थोड़ा आपको ध्यान में रखना होगा। जैसे आप अपनी कैटेगरी उसमें चेंज नहीं कर पाएंगे। अगर आपकी कोई भी फ़ोटो या फिर सिग्नेचर या थंब जो इम्प्रेशन था वो पहले अगर रिजेक्ट हो चुका है तो आप उसे भी चेंज नहीं कर सकेंगे। तो ये छोटी-छोटी बातें जो आपको ध्यान में रखनी थी। इसके अलावा आपके मन में ये क्वेश्चन भी रहता है कि टोटल Msc nursing की कितनी सीटें हैं, तो आपको बता दें कि इस बार 200 प्लस सीटें यहाँ पर रहने वाली हैं। एम्स पटना के द्वारा सीटें बढ़ाई जाएंगी, एम्स रायपुर के द्वारा भी सीटें यहाँ पर बढ़ाई जाने वाली हैं। तो कुछ कुछ बातें जो भी नया अपडेट आएगा वो सबसे पहले आपको brand of nursing YouTube channel के द्वारा दे दिया जाएगा। बस आप वीडियो को शेयर और चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि कोई भी लेटेस्ट अपडेट आए उसका सबसे पहले आपको वो पता लग सके। तो साथियों, इसके अलावा अगर कोई भी आपको और अपडेट चाहिए तो आप हमें वो भी बता दीजिएगा, हम उसका भी आपको अपडेट दे देंगे। यहाँ पर आपके मन में एक और क्वेश्चन रहता होगा कि जो कैंडिडेट Msc nursing का कोर्स करते हैं अगर वो बीच में छोड़ देते हैं तो उनके लिए क्या पेनल्टी लगती है। तो बिल्कुल यहाँ पर आपसे पेनल्टी ली जाती है। हालांकि यहाँ पर अलग-अलग एमसीएच का अपना है, लेकिन जो वन लाख रुपीज़ है वो आपको देने पड़ते हैं, ये आप थोड़ा ध्यान में रखिएगा। ओपन राउंड काउंसलिंग के बाद आप कोर्स को अगर लीव it करते हैं तो फिर आपके लिए समस्या है। अगर आप पहले ही कर देते हैं तो कोई समस्या नहीं है, लेकिन वन लाख रुपीज़ आपको फिर देने पड़ते हैं, चाहे आपने कोर्स में एडमिशन लिए हुए आपको दो दिन हुए हैं, चाहे चार दिन हुए हैं, चाहे छः महीने हुए हैं, चाहे पूरा साल आपने कर लिया हो, तो भी यहाँ पर आपको पेनल्टी सेम देनी पड़ती है, उसमें कोई कम या ज़्यादा रुपए नहीं लगते हैं। धन्यवाद साथियों, वीडियो को शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए, हमारे साथ जुड़े रहने के लिए।